हेलो दोस्तो उपस्तितू नई जानकारी के साथ और आज के इस वीडियो में रिव्यू कर रहा हूँ केटो स्टार क्रीम के बारे में इस 30 ग्राम क्रीम का मुले है 110 रुपे और इसको मैनुपेक्चरिंग करती है मैन काइन फार्मा लिमिटेड तो आईए दोस्तो जानते है कि केटो स्टार क्रीम किस तरह से स्कीन समंदी समस्याओं में एफेक्टिव है और इसको स्कीन पर लगाने से क्या विपरित परिणाम हो सकते हैं दोस्तो केटो इस्टार एक एंटी फंगल मेडिसिन है इसका इस्तेमाल फंगी के कारण होने वाले इसकीन इंफेक्शन को दूर करने के लिए किया जाता है इसलिए दोस्तो ये क्रीम काम करती है फंगल इंफेक्शन में दाद, खाज और खुजली की समस्या में इंफेक्शन या फिर पसीने के कारण जोक इचिंग की समस्या होती है तो दोस्तों उसमें भी ये क्रीम काफी effective है और कभी कबार तवचा गिली रहने के कारण या उसमें नमी रहने के कारण भी infection की समस्या हो जाती है तो दोस्तों इस परकार की समस्या में भी ये क्रीम बहुती effective है तो दोस तो सबसे पहले आप परभावित हिसे को पानी या फिर पोवर्डिन आयोडिन के पानी से अच्छे से धो लें उसके बाद में आप किसी साफ कपड़े या फिर कोटन से उसको पौँच लें और सूखने के बाद में आप इस क्रीम को लगाएं और दोस्तों ध्यान रहे कि इस क्रीम को लगाने के बाद में आप अपने आतों को कभी भी मूँ नाक या आँख को नहीं चुएं हातों को साबून या हैंड़ोस से अच्छे से धोलें तो आईए दोस्तों अब जानते हैं कि इस क्रीम के कारण तवचा पर क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं इस क्रीम को वहाँ पर अधिक मादरा में लगाने से लाल चकते या फिर इसकीन के पतला ओने की समस्या होती है उप्योग वाली जगा पर खुजली, जलन या फिर सूजन की समस्या बढ़ सकती है लेकिन दोस्तों इस परकार के साइड इफेक्ट्स बहुती कम समय के लिए रहते हैं समय के साथ ही वहाँ पर इसकीन वापस नॉर्मल हो जाती है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी हमसे जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेडिसन समंदी और स्वास्ते समंदी जानकारी हम आप तक पहुंचा सकें